समुंदर शब्द को सुनते ही मन में हल्चल सी हो जाती है हजारों सालों से लोग इसके रहस को जानने में लगें लेकिन समुंदर अपने गर में न जाने क्या-क्या समेटे हुए इश्क का रूहानी एहसास, समुन्दर, ख्वाब और दरिया जैसे शब्दों के साथ और गहरा हो जाता है शायरों के लिए समुन्दर या सागर बड़े विम और प्रतीक के रूप में वरते हैं और ये है हमारा समुन्दर और ये हमारा गुआ कौन कहता है कि मौत आई तो मर जाओंगा कौन कहता है कि मौत आई तो मर जाओंगा मैं तो दरिया हूँ, मैं तो दरिया हूँ, समुन्दर में उतर जाओंगा ये है हमारा गुआ और ये है हमारे गुआ की सरहत जहां पे हर कोई घूमने आता है पता नहीं क्यों जब भी गोवा आता हूँ तो दिल में एक अजीब सी हलचल पैदा हो जाती है और ये एक ऐसी हलचल है जो कहती है बार-बार गोवा आने के लिए बार-बार गोवा आने के लिए जब भी गोवा आता हूँ तो ऐसा महसूस होता है कि आज पहली बार गोवा आया हूँ न जाने क्यों? हर बार देखा हुआ नजारा आज नया सा लगता है और इसी लिए मैं हर बार गोवा आता हूँ वो लिखा हुआ बागा बीच हर बार देखता हूँ वो लिखा हुआ बागा बीच, हर बार देखता हूँ, पर ना जाने, जब भी देखता हूँ, तो कुछ नया सा पता हूँ, वो वैसा ही लिखा है, उसी जगे खड़ा हूँ, वो वैसा ही लिखा है, और उसी जगे खड़ा है, लेकिन फिर भी मैं अपने आपको कहीं और खड़ा पाता हूँ जब भी किसी को कुछ समुन्दर के किनारे लिखता हुआ पाता हूँ तो चाहे वो कुछ भी लिख रहा हो मुझे गुवासा लिखता नजर आता है मुझे गुवासा लिखता नजर आता है और इसी लिए मैं हर बार गुवा आता हूँ मेरे सामने से जब कोई गुजरता है जब समुन्दर के नारे जब भी कोई मेरे सामने से गुजरता है तो लगता है अरे ये तो मुझसे ही कुछ कहने आ रहा है कि अरे ये तो मुझे से ही कुछ कहने आ रहा है और जब मेरे बगल से निकल जाता है तो लगता है कि कुछ ऐसा कह के गया है कि इस बार आए हो अगली बार फिर से आना है इसलिए मैं हर बार गो आता हूँ लोगों को हसते हुए मुस्कुराते हुए देखता हूँ तो लगता नहीं कि इनसान मुस्कुरा रहा है हर बार ऐसा लगता है कि सुमंदर ने उसको कहा है कि तुम मुस्कुरा क्यूंकि आज ये महमान मेरे पास पहली बार आया है क्यूंकि ये मेमान आज मेरे पास पहली बार आया है और इसलिए मैं गुआ हर बार आता हूं समुन्दर की लैरों को छूने बार बार आता हूं जब भी लोगों को समुन्दर के अंदर जाते हुए देखता हूं जब भी समुन्दर के अंदर लोगों को जाते हुए देखता हूँ तो ऐसा महसूस करता हूँ कि समुन्दर खुद अपने आप में अंदर जा रहा है और कह रहा है यहीं खड़े रहना फिर से तुम से मुलाकात करने आ रहा हूँ और यही रीजन है कि मैं हर बार गोवा आता हूँ गोवा का आस्मान कभी बरसाता है कभी धूप दिखाता है गोवा का आस्मान कभी बरसाता है कभी धूप दिखाता है धूप में मुझे टैनिंग होती है दूप में मुझे टैनिंग होती है और बरसात में मेरा कपड़ा गीला हो जाता है बट फिर भी अपने काले बदन को देख के मज़ा आता है और अपने भीगे हुए कपड़ों को सुखाने में मज़ा आता है और इसी लिए मैं हर बार गोआ आता हूँ और इसलिए मैं हर बार गुवा आता हूँ न जाने क्यूं गुवा को देखते ही मन में शाइरी आती है बिना लिखे ऐसे लगता है कि समंदर एक सफेद रंग का कागज है जिस पे मैंने अपनी आजशाइरी पर्मानेंट लिख डाली है और यही रीजन है कि मैं हर बार गुवा आता हूँ और गुवा की लहरों को अपनों पैरों से छुआ के फिर दुबारा वापस गुवा आता हूँ दूर तक खड़े-खड़े हरे रंग के पेड दूर तक खड़े हुए हरे-हरे पेड पता नहीं क्यों मुझे गोर से देखते रहते हैं ये पेड हरे हैं भरे हैं हवा से खिलखिलाते हैं बट एक ही जगह खड़े हुए मुझे देख रहे हैं और जब मैं इनसे पूशता हूँ कि अरे मैं तो पिछली बार भी आया था तुम तो यहीं खड़े थे तो हर एक पेड़ मुस्कुरा के कहता है कि तब से तुमारा इंतजार ही तो कर रहा हूँ और यह सुनकर मन में मेरे हर बार यह बात आती है कि मैं इसी लिए तो हर बार गुआ आता हूँ नाव समंदर में हो या बाहर खड़ी हूई हो पता नहीं क्यों मुझे ऐसा समझ आता है कि मैं हर बार एक नाव में बैठा समंदर में सफर कीये जा रहा हूँ और इसी एहसास को लेके मैं हर बार गुआ आता हूँ और यही रीजन है कि मैं हर बार गुआ आता हूँ दोस्तों आज का ये जो वीडियो आपने पुरा देखा और सुना सही में जब आप गुवा आएंगे तो गुवा की एक ऐसी हलचल दिल में होती है कि जो शायर नहीं भी होगा वो भी शायर बन जाएगा आप सभी से मेरी गुजारिश रहेगी कि एक बार गुवा जरूर आईए गुवा आपके मन में एक ऐसी लहर लाएगा एक ऐसी उमंग लाएगा एक ऐसी तरंग लाएगा कि जनाब अगर आप शायर नहीं भी होंगे तो यहां आकर शायर बन जाएगे यह बादियां आपको बना देंगी और हमेशा यही कहेंगी कि आप मत जाईए यही रह जाईए और यही बस जाईए गोवा चीज ऐसी है गोवा ऐसी जगह है तो गाईज होप सो आप सभी लोग को यह वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और मेरी जो इशायरियां है यह मैंने अपने मन से बनाई है और मन से ही सुनाई है ना लिखी है ना कुछ बसी वीडियो चलता जा रहा था supply सुनाई है जिसटे कुछ कमी रहागी तो आप करना और अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मिलेंगे अगली वार फिर अपने वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई बाई नमस्कार मेरे चैनल शूट मैस्टाइल ब्लोग पे आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत और धन्यवाद